अद्बुद जन्जातिय संस्कृति को समेटे पुर्वोत्तर भारत के राज त्रिपुरा के प्रणवानंद विद्या मंदित पश्चिम त्रिपुरा की छात्रा आधृता चक्रवर्ती हमसे ओनलाइन जुड रही है तथा परीक्षा के तनाव से मुक्ति है तू माननिय अधान मंत्री महोदाय मेरा नाम आधृता चक्रवर्ती है मैं प्रणवानंद विद्या मंदिर पश्चिम त्रिपुरा में कप्षबार्वी की छात्रा हूं मेरा आपसे यही प्रश्टर है कि पेपर खतम होने के आखरी कुछ मिनिटों मैं घब्रा जाती हूं और मेरा दान का कटोरा के रूप में प्रसिद्ध राज्य चथीजगर्स्तिद्ध जवाहर नवोदे विद्याले करब कांकेर के छात्र शेख तैफुर रहमान ऑनलाइन माध्यम से जुड़ रहे हैं थता परीक्षा के तनाव से मुक्ति के लिए मार्क दर्शन चाहते हैं तैफुर रहमान क्रिपे अपना प्रश्न पूछिए नमस्कार मेरा नाम शेक टैफुर रहमान है मैं प्रियम स्वी जवाहर नवोदे विद्याले कांकेर 36 गड़ का छात्र हूं मान्यवर परिक्षा के दौरान अधिकांस छात्र घबराहट महसुस करते हैं जिसके कारण वे मुर्ख मेरा आपसे यह प्रश्न है कि इन गलतियों से कैसे बचा जाएं क्रिप्या अपना मार्ग दर्शन दे धन्यवाद शुक्रिया तैफूर उडिसा आदर्श विद्याले कटक से हमारे बीच इस सभागार में एक छात्रा राज लक्ष्मी आचार्या मौजूद है वे प्रधान मंत्री जी से प्रश्न पूछना चाहती है राज लक्ष्मी क्रिप्या अपना प्रश्न पूछिए होनरेबल प्राइम मिनिस्टर जय जगनात किस तरफ है किस तरफ है राज लक्ष्मी हां जय जगनात मैं नेम इस राजलक्षमी आचारया आम फ्रम ओरिसा आदर्श विद्याले जोकिदोले बांक की कटक जै जगनात मैं आच क्रिप्या जो डिर्त घंपट अ ओरी की कनात करा आस डिएवन डा लक्ष्मी प्रढर नमत्रीजी एड्रिता ताफर ख्रृप और राज लक्ष्मी और इनके जैसे अनेग विध्यारतियों द्वारा परीक्षा पे चर्चा के पिछले सभी संस्क्रणों में प्राह ये प्रश्न पूछा जाता रहा है और अब भी ये प्रश्न कुछ विध्यारतियों के चिंता का कारण बना हुआ है कि वे परीक्षा के द तलाव से भुक्ति कैसे हो आप देखिए कैसी गलती होती है कुछ गलतियां यह रोज मारा कि हम फ़ड़ा अब्ज़र करें तो पता चलेगा कुछ गलतियां पैरेंट्स का अती उत्सा कर देता है कुछ गलतियां स्टूडन्ट की अतीशे सिंस्यारिटी कर देती है बस समय तो उससे बचा जाए जैसे मैंने देखा है कि कुछ माबाप को लगता है काज अग्जाम है तो बेटे को नहीं पैन लाकर के दो जड़ा कपड़े अच्छे पहना करके भेजो तो उसका काफी समय तो उसमें अच्छे सोने में जाता है शर्ट ठीक है कि नहीं है उनिफर्म ठीक पहना है कि नहीं पहना है माबाप से मेरा आगर है जो पैन रोज उप्योग करता है नो वह ही दीची आप या वहाँ पैन दिखाने थोड़ा जा रहा है और परिक्षा के समय किसी को फूरसर नहीं है आपका बच्चा नया पहन कर गया है पूरा ना पहन कर आए तो ये साहिकी उनको भार आना चाहिए दूसरा कोई ऐसी चीज़े खिला करके बेजेंगे तुझे एक्जाम है ये खाके जाओ एक्जाम है ये खाके जाओ तो उसको और मुसीबत होती है जुसका वो कमपट नहीं है आवशक्ता से जुग उस दिन खाना फिर मां करें तुपरा तो एक्जाम सेंटर इतना धूर है तुम रात आते आते साथ बच जाएगा ऐसा करो कुछ खाके जाओ फिर कहें कि कुछ लेके जाओ उसको रिजिस्ट वो रिजिस्ट करने लगता है नेक मैं नहीं ले जाओगा वहीं से तनाव शुरू हो जाता है घर से निकलने से पहले हो जाता है तो मेरी सभी पैरेंट से आपेच्छा है और मेरा सुझाओ है कि आप उसको अपनी मस्ती में जीदे दीजिए कि दर्वाजे तक किताब छोड़ते नहीं दर्वाजे तक अब आप अच्छाना कि इस प्रकार से इवन रेल्वे स्टेशन पर भी जाते हैं तो कभी ट्रेन की एंट्री और आपकी एंट्री इसा होता है गया आप 5-10 मिट पहले जाते हैं प्रेटफरम पर खड़े रहते हैं कहां आपका डिब्बा आएगा उसका अनुमान लगाते हैं फिर उजगा पर जाते हैं फिर सोचते हैं कि पहले कौन सा लगे जा ले जाऊंगा फिर कौन सा याने मन आपका तुरंत अपने आपको ट्रेन आने से पहले ही सैट करने लग जाता है वैसे ही आपका जो एग्जामिनेशन हॉल है हो सकता है वो को शुबे से आपके लिए खोल के नहीं रखेंगे लेकिन 10-15 मिनिट पहले तो अलाव करी देते हैं तो आराम से जैसे ही खुले अंदर कौन जाईए और आनाम से बैढ़िए मस्ती से जरा पुरानी कोई हसी मजाग की चीज़े हैं तो उसको जरा याद कर लीजिए और दोस्ती बगल मत एका चुटकुला सुना दीजिए हसी मजाग में पल पॉइंट दस मिर्ट बिटा दीजिए कुछ नहीं है जानकवा इसलिए जीए आप खुद में खो जाएगे एक्जाम से बाहर निकल जाएंगे और फिर जब आपके हाथ में क्वेस्चन पेपर आएगा तो आप कमफर्ट होंगे पढ़ना क्या होता है वह याग नहीं वह देखाएग नहीं वह कैसा है पना नहीं टीचर कहां देखता है सी सीचीट वे कैमरा किसी भी कोणने पर पढ़ा है क्या ले रहते रहा है जी हम इनी चीजों में लटके रहते हैं और वही बिना कारां हमारी शक्ति समय वेश करता है हमने खुद में ही खोए रहना चाहिए और जैसा ही क्वेस्चन पेपर आजा है तो कभी कभी आपने देखा होगा कि अगर आप फर्स बेंच पर आपका नंबर आया है लेकिन क्वेश्चन पेपर वो पीछे से बाटना शुरू करता है तो आपका दिमाग फट रखता है देखिए मेरे से तो पांट मिट पहले उसको मिलेगा इसा होता है ना अब ऐसी चीजों में अपना दिमाग खपाओगे कि पहले एक क्वेश्चन पर मुझे मिला कि 20 नंबर के बाद मिला तो आप अपने अड़र जी आप परसिती तो पलट नहीं सकते टीचर ने वहां से कुई कि आप खड़ी ओकर नहीं कह सकते पहले मेरे से दो ऐसा तो नहीं कर सकते हैं तो आपको पता है ऐसा होना फिर ऐसे ही अपने अपने आपको अड़र जाहिए एक बार आप ये आदल बगल की सारी दुनिया और हम बचपन से पढ़ते तो आये हैं वो हर्जुन को पक्षी की आँख वाली कथा तो सुनते रहते लेकिन जीवन मे आता है तो नहीं पैड भी दिखता है पत्तियां भी दिखती है तब आपको वो पक्षी की आँख नहीं दिखती है आप भी मन में ये कथाई सुनते हैं पढ़ते हैं तो उसको जीवन में लाने के मोका होता है तो पहली बात तो ये हैं कि इन सारी बाहिये चीजों से आप द इक्ष्या में गबड़ाहट का कभी कारण यह होता है कि कभी लगता है समय कम पढ़ गया कि कभी लगता है कि अच्छा होता मैं वो question पहले कर लेता तो इसका उपाई यह हैं पहले एक बार फूरा question paper पढ़ लीजिए फिर मन से तै कीजिए कि किस आंसर में कितना मिनिट मोटा मोटा मेरा जाएगा और उसी प्रकार से अपना समय ताय कर लीजिए अब खाना खाते हैं, खाने गली बैठते हैं, गड़ी देखकर के थोड़े खाते हैं, 20 मिंट में खाना खाना है, खाते खाते हैं, आदत हो ही जाते हैं, अब इतने में 20 मिंट भी हो गया और खाना भी हो गया, इसके लिए कोई गड़ी और कोई बेल थोड़ा बचता है, कि त आप एक्जाम देने जाते हैं, मतलब आप फिजिकली क्या करते हैं, आप फिजिकली पैन हाथ में पकड़ करके लिखते हैं, यही करते हैं, दिमाग अपना काम करता हैं, आप क्या करते हैं, आज के यूग में आइपड के काराण, कॉम्पूटर के काराण, मोबाइल के काराण मेरी लिखने की आदत धीरे धीरे कम हो गई है जब भी एक्जाम में लिखना होता है इसका मतलब हुआ मुझे अगर एक्जाम के लिए तयार करना है तो मुझे अपने आपको लिखने के लिए भी तयार करना है आज कल बहुत कम लोग हैं जिनको लिखने की आदत है और इसलिए डेली जितना समय आप अपने पठन पार्टन में लगाते हैं स्कूल के बाद उसका मिनिमम फिप्टी परसंट टाइम मिनिमम फिप्टी परसंट टाइम आप खुद अपनी नोट बुक के अंदर कुछ नोट लिखेंगे हो सके तो उस विशे पर लिखेंगे और तेन बार चार बार खुद का लिखा हुआ पढ़ेंगे और खुद का लिखा हुआ करेक्ट करेंगे तो आपका जो इंप्रूमेंट होगा किसी की मदद बिना इतना बढ़िया हो जाएगा कि आपको बाद मैं लिखने की आदत हो जाएगी तो कितने page पे लिखना इतना लिखने में कितना समय जाता है ये आपकी Mastery हो जाएगी कभी-कभी मनसे विशय आपको लगता है ये तो मुझे आता है जैसे आप माननेजिए कोई बड़ा प्रसिद्ध कोई गाना सुन रहे हैं गाना बज रहा है तो आपको लगता है ये गाना तो मुझे आता है क्योंकि आपने बहुत बार सुना है लेकिन एक बार गाना बन करके जरा कागज पी लिखोन वो गाना आता है क्या तो पता चलेगा नहीं या सुनते समय ज एक शब्द के सबन में के जो बात आएगी तो मैं पीशे रह जाऊँगा मेरी आज की पीडी के साथियों से बहुत मेरा अग्र है कि कृपा करके आपकी एक्जाम में एक बड़ी चैलेंज होती है लिखना कितना याद रहा सही रहा गलत रहा सही लिखते हैं गलत की तो बात का आप अपना ध्यान प्रैक्टिस में इस पर किजिए अगर ऐसी कुछ चीजों पर अगर आप ध्यान केंद्रित करेंगे मुझे पक्का विश्वास है कि एक्जाम हॉल में बैक्टें के बाद जो अनकमफोर्ट या प्रेसर फिल करते हैं वह आपको लगे गा ही नहीं क्योंक नहीं लगता है आपको क्योंकि आप तैरना जानते हैं आपने किताओं में तैरना ऐसे होता है और आप सोते हैं मैं को पढ़ा था हाथ पहले एसे करते हैं फिर दूसरा हाथ पर तीसरा हाथ पर चौता तो फिर आपको लगता है पहले हाथ पहले हाथ पहले पहले दिमाग से खब कर लिया अंदर जाते ही पूने मुषिबध शächenव हो जाती है लेकिन जिस ले पानी में प्रैक्टिसुम कर दी उसको कितना ही गहरा पानी क्यों हो उसको भरोसा होता है मैं पार कर जाओंगा और इसलिए प्रैक्टिस बहुत आवश्क है लिखने की प्रैक्टिस बहुत आवश्क है और लिखना जितना होगा शार्पनेस ज्यादा आएगी आपके विचारों में भी शार्पनेस आएगी और अपनी लिखी को तीन बार चार बार पढ़के खुद करेक कीजिए जितना ज्यादा खुद करेक करोगे आपकी उस पर ग्रिप बहुत ज्यादा आएगी तो आपको अंदर बैठ करके कोई प्रॉब्लम नहीं होगा दूसरा अगल बगल में वो बड़ी स्पीड से लिख रहा है मैं तो तीसर पर चला गया दिमाग इसमें मत खपाईए बाबा वो साथ में पहुचे नव में पहुचे करे न करे वो पता नहीं वो सिनेमा की स्टोरी लिखता होगा तुम अपने पर भरोसा करो तुम अपने पर भरोसा करो अगल बगल में कौन क्या करता है छोड़ो जितना ज्यादा अ आपके आंसर के एक एक शब्द पर हो जाएगा और अल्टिमेटली आपको परणाम उचीत मिल जाएगा धन्यवाद जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल ले गिला तेबे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेब कुछ जमें भी भूलन तो नहीं